मध्य प्रदेश के शिवपुरी में मेडिकल कॉलेज की चौथी मंजिल से कूदकर महिला ने सुसाइड कर लिया। बाईस वर्षीय महिला अपनी बारह महीने की बेटी के इलाज करवाने के लिए आई थी। सुसाइड से पहले उसने ससुर के पैर छुए और उनकी आंखों के सामने छलांग लगा दी। घटना रविवार की रात की है। जिले के देहगांव में रहने वाली अनीता आदिवासी बीस जनवरी को अपनी बेटी को लेकर यहां आई थी। निमोनिया होने के कारण उसकी बेटी को भर्ती कर लिया गया था। सिटी कोतवाली थाना प्रभारी अमित भदौरिया का कहना है कि परिजन सहित ड्यूटी स्टाफ के बयानों को लेने के बाद आगे की जांच को किया जाएगा। महिला के ससुर श्रीलाल ने बताया कि रविवार रात करीब साढ़े नौ बजे रहे थे। मेरी पोती मेडिकल कॉलेज के चौथे माले पर बने पी आई सी यू में भर्ती है। बहू अनीता उसके साथ ही थी। मैं बाहर बरामदे में बैठा था। अचानक बहू ने दरवाजा खोला और दौड़ लगा दी। बहू मेरे पास पहुंची ही थी कि नर्स पीछे से पकड़ो पकड़ो कहते हुए उसके पीछे भागने लगी। बहू अचानक से मेरे कदमों में गिरी और पैर छुए। मैंने उसे उठाया तो उसने टॉयलेट जाने की बात कही और वहां से तेजी से आगे बढ़ गई। मेरी आंखों के सामने उसने चौथे माले में छलांग लगा दी। यह सब इतना जल्दी हुआ कि मैं कुछ नहीं समझ पाया। अस्पताल में मौजूद लोगों ने बताया कि सुसाइड से पहले महिला ने फोन पर बात की थी। संभवतः फोन पर उसके पति बुद्धू आदिवासी था। वह करीब ढाई महीने पहले काम करने महाराष्ट्र गया था। बेटे की अचानक से तबीयत ज्यादा खराब हो गई थी, इस कारण वह पति से घर आने की बात कह रही थी। पति ने जल्दी आने में संभवतः असमर्थता दर्ज कराई थी। प्रारंभिक तौर पर इसे भी सुसाइड का एक कारण माना जा रहा है। मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर के बी वर्मा का कहना है कि मृतका और उसके ससुराल वालों के बीच विवाद की भी सूचना मिली थी। महिला की बेटी को एक ऐसी कोई बड़ी बीमारी भी नहीं थी जिससे उसे आत्मघाती कदम उठाना पड़े।
पहुंचे थे बस चिल्लाने लगी, पकड़ो पकड़ो जहाँ का जाए, अंदर से जा रही वो
अच्छा, उसमें पी आई सी यू में से भाग के आ रही थी।
भाग के आ रही।
तो कौन चिल्ला रहा था ऐसे पकड़ो पकड़ो?
वे भाई मैं की मैडम नर्स और कभी चिल्ला रही,
अच्छा, नर्सें चिल्ला रही। तो मैं क्यों चिल्ला रही थी पूछा फिर आपने?
ये पता नहीं है क्यों चिल्ला रही।
भाई वो आके तुम्हारे पैरों में गिर गई।
पैरों में गिर गई, मैंने उठा के।
उसके ससुर भी साथ उसके साथ में थे। तो ये प्रथम दृष्टया देखने में आया कि उनके बीच में कुछ आपसी विवाद हुआ है घरेलू पारिवारिक कलह की वजह से, जिसकी वजह से उस लेडी ने सुसाइड की प्रयास किए और वो हमारे यहाँ से ऊपर से छत से कूद गई। जब तक हमारे सुरक्षा गार्ड उसके पीछे जाके बचाते तब तक वो नीचे कूद गई।